ममा दादी मा आ गए रिंकू की आवाज कानों में पड़ते ही नेहा ने अपने अस्त व्यस्त कपड़ों और बालों को ठीक कर अपने माथे की बिंदी पर हाथ लगाते हुए अपने सिर पर टुपटा लिया और फुर्ती से बाहर आ गई सास के आते ही नेहा ने सबसे पहले अपने सासू मा के हाथ से उनका बैग लिया और उनके पैड़ चुए इस पर शर्मिला जी ने उसे खुश रहो का आसिर वात दिया और फिर बड़े ही जोश के साथ अपने पोते रिंकू को गले से लगा लिया नेहा ने सासू मा जी के सामने मेज पर पानी का गिलास और गाजर का हलवा रखते हुए पूछा मा सफर में कोई परिसानी तो नहीं हुई नहीं कोई परिसानी नहीं हुई निया से बात करने के बाद शर्मीला जी ने तुरंत अपनी बहन को फोन किया और कहा हेलो हाँ बहन नमस्ते मैं आगरा पहुच गई हूँ हाँ मैं ठीक हूँ आप बताओ दीदी कैसी हो हाँ अच्छा ठीक है मैं कल आराम से बात करती हूँ आप से बस हाथ पैर धोकर खाना ही खाऊंगे ठीक है दीदी नमस्ते शर्मीला जी ने अपनी बड़ी बहन जो की नाकपुर में रहती थी अपनी शाकुसल आगरा पहुचने की ख़बर दे कर फोन रख दिया और सासों मा के आते ही रिंकू से कहा रिंकू बेटा हर जगा तुमने ये अपना सामान भिखे कर रखा हुआ है और बेटा कम से कम अपनी किताब निकालते समय तो थोड़ा ध्यान दिया करो पता है सुबा से तीसरी बार मैं ये तुम्हारी बुक शिर्फ ठीक कर रही हूँ प्लीज बेटा थोड़ा सा ध्यान रख लिया करो न और वैसे भी कल से मैं ये सब कहते कहते ठक गई हूँ ये लो जो जो तुमने मंगवाया था मैं वो सब कुछ ले आया हूँ बाजार से अब बस तुम्हारा केक बनाने का सामान बचा है जो मैं शाम को जब रिंकू की किताबे लेने जाऊंगा तब लेता हूँगा क्योंकि वो केक शॉप उसी रास्ते में ही पड़ती है अरे ये क्या मैंने अभी भी डाइनिंग टेबल साब की थी और आपने ये गंदा थैले इस पर रख कर फिर से गंदगी कर दी एक लंबी सास भरते हुए नहा बोली एक तो आप वैसे भी घर का कोई खास काम तो करते नहीं है और जो थोड़ा बहुत करते भी थे मा के आने से वो भी कम हो गया है एक ग्लास पानी भी अपने हाँ से लेकर नहीं पीएंगे ये कहते हुए तेज हो गई नहा की आवाज तुरंत शर्मीला जी ने कहा क्या हुआ भो कुछ नहीं मा और इतना कैकर घर के काम में लग गई करकर सारा काम निपटा कर नहा शाम को फिर से जल्दी ही खाने की तैयारी में लग गई नहा ने खाने में सारी चीजे अपनी सासुमा की पसंद की ही बनाई थी पनीर की सबजी, गोबी और दही बड़ा से लेकर गाजर का हलवा और खीर भी बनाई थी आज नहा के हातों की बनी हुई, शर्मीला जी पहली बार खाना खाने वाली थी और एक नई चीज भी नहा ने बनाया केक, नहा को पता था कि उसकी सासुमा को केक बहुत पसंद है तो बस इसलिए उसने उनके लिए केक भी बना लिया, वैसे तो नहा की सासुमा राइपुर में ही रहती थी क्योंकि उनका कहना था कि उन्हें आगरा शहर का माहूल, मौसम और मिजाज तीनों ही सूटने ही करते मगर फिर भी वो बेचारी अपने बेटे के मुँ में साल में दो या तीन बार तो यहां खीची चली ही आती थी अमर की प्राइविट नौकरी की भागम भाग में उसे चुटी कम ही मिल पाती थी और फिर इधर उनके बेटे रिंकू का स्कूल, कराटे क्लास और नेहा की टुशन क्लासे बस इन सब के बीच वो चाकर भी बड़ी ही मुश्किल से किसी तीज या तेहवार पर ही रायपुर जाने के लिए दो या चार दिन का समय ही निकाल पाता था सरमीला जी को अपने बेटेवा बहु के पास आगरा आय हुए पूरा दो हपता बीच चुका था और बीते हुए इस दो हपते में वो कम से कम निया को चार या पाल बार तो उसके वजन को लेकर खरी खोटी सुना ही चुकी थी और उन्हें लगता था कि निया एक बहुत ही आराम परस्त जिन्दगी जी रही है क्योंकि उनके अनुसार उनका बेटा तो बेचारा सुबा ही आफिस चला जाता है और निया घर में मालकीन बनकर सारा दिन बैटे बैटे खूब खाती है और एक काम भी नहीं करती क्योंकि इस बार शर्मीला जी को उनकी सबसे नापसंद चीज यहाँ जो देखने को मिली और वो थी कामवाली बाई जिससे शर्मीला जी को सक्त परहेस था बरतन जाड़ों पोचा से लेकर कप्रे तक धोने का सारा काम यहाँ तो कामवाली बाही करती है जबकि नहा के बढ़ते हुए बजन के वज़ा तो कुछ और ही थी मगर वो शर्मीला जी की हर एक बात को चुप चाप ही सुन लेती थी शादी के इतने साल भी जाने पर भी नहा ने कभी भी अपनी सास को पलट कर कोई जवाब नहीं दिया था तो फिर अब इतने सालों बाद वो कुछ भी कहकर अभी तक का अपना किया हुआ सब कुछ खत्म नहीं करना चाहती थी शर्मीला जी निया को बात बात पर रोकती टोकती थी उसकी दोरा किये गए हर एक अच्छे से अच्छे काम में भी कमी निकालना तो जैसे उनकी पुरानी आदत बन गी थी वैसे इसमें जितनी गलती शर्मीला जी की थी, उससे कहीं जादा गलती शायद नेहा की भी थी, क्योंकि कहते हैं न कि गलत करने से भी ज़्यादा दोसी होता है गलत को सहने वाला, और फिर पलट कर जवाब देने वाली तो कोई बात ही नहीं, अरे बस आपको सही को सही और ग उचाल आया शायद उसी से पनपने वाले डरने ही फिर कभी नेहा को शरमीना जी के सामने सही को सही और गलत को गलत कहने की हिमत नहीं